नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी दोस्तों का Layer 3 Education में। देखिए, हम लोग यहाँ पर जो है आपके लिए मैथ्स का मॉक टेस्ट अब शुरू करने वाले हैं, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, डिफरेंट टाइप के डिफरेंट चैप्टर से प्रैक्टिस क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर करने वाले हैं, जो कि आज जो है आपका मॉक टेस्ट नंबर वन है, यानी कि यहाँ से हम लोग शुरुआत करेंगे, जिसमें कुछ क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे। और आप लोगों को देखना है कि आप लोगों का स्कोर यहाँ पर कितना है, यानी कि आप लोग अभी क्या करिएगा कि पेन कॉपी लेके बैठिएगा और साथ में आप लोग यहाँ पर क्वेश्चन को मेरे करवाने से पहले वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को करिएगा और देखिएगा इन पंद्रह क्वेश्चन में से आप लोगों को कितने क्वेश्चन यहाँ पर आते हैं। अगर पंद्रह में से पंद्रह आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, है ना। जितने भी नंबर आप लोगों के आते हैं तो ईमानदारी से आप पेन कॉपी उठाइए, है ना, और तैयारी चेक करिए अपनी कि क्या आपकी तैयारी है, कितने नंबर आप लोगों के आ रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन के साथ हम लोग यहाँ पर आप लोगों के सामने रखते हैं क्वेश्चन नंबर वन। देखिएगा और करने की कोशिश करिएगा क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर वन पढ़ देता हूँ आप लोगों के लिए। उसने कहा है कि यदि किसी अर्धवृत्त का परिमाप 36 सेंटीमीटर है तो उसका क्षेत्रफल कितना होगा। एक सौ चौपन वर्ग सेंटीमीटर, दो सौ छह वर्ग सेंटीमीटर, सतहत्तर वर्ग सेंटीमीटर या इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी दोस्त चेक करिएगा कि अपना स्कोर क्या बन रहा है। जैसे कि एक क्वेश्चन अभी आप लोग ये कर लिए, इसका आंसर क्या आ रहा है मैं लगवा देता हूँ। उसके बाद आप लोग चेक कर लेना कि आप लोगों का आंसर सही है तो एक नंबर, अगर नहीं है तो यहाँ पर एक नंबर आपको नहीं मिलेगा। जैसे कि <clears throat> अब उसने यहाँ पर दिया है कि अर्धवृत्त, देखो पूरा वृत्त होता है जो गोल आकृति आपकी होती है, ये पूरा वृत्त होता है, लेकिन अगर इसको बीच में से काट दें तो ये कहलाता है आपका अर्धवृत्त। अब इसका परिमाप दे रखा है। परिमाप का मतलब क्या होता है? परिमाप आप सभी दोस्तों को पता होगा कि परिमाप यानी कि परि का मतलब बाहर, और बाहर का जो माप है उसको अगर आप जोड़ ले तो परिमाप कहलाता है। अब यहाँ पर अगर बात करें तो पूरे वृत्त का परिमाप हम लोगों को पता है कि ये जो पूरा वृत्त है इसका परिमाप या परिधि होती है टू पाई आर, सभी दोस्तों को पता होगा। अब उसने कहा कि अर्धवृत्त है यानी कि आधा है, तो अगर इस टू पाई आर को भी मैं आधा कर दूं तो यहाँ पर इस तरीके की आकृति आएगी, तो इसका जो क्षेत्र, इसका जो परिमाप बनेगा वो बनेगा पाई आर. लेकिन परिमाप निकालने के लिए आप लोगों को बंद आकृति चाहिए होती है, तो इसको बंद अगर करें तो यहाँ पर दो रेडियस में लगा रहा हूँ, अगर बंद करता हूँ तो दो रेडियस में इसमें जोड़ रहा हूँ, तो आप लोगों का जो अर्धवृत्त का परिमाप निकल के आया वो आया pi r plus two r. क्या बना? <clears throat> Pi r plus two r. ये होता है आप लोगों के अर्धवृत्त का परिमाप। और इसको और शॉर्ट करें तो यहाँ पर आर दोनों में कॉमन है तो आप आर बाहर ले सकते हैं और अंदर बचेगा पाई प्लस टू। तो आप अर्धवृत्त का परिमाप हमेशा लिखेंगे क्या, r into pi plus two या फिर pi r plus two r, यह अर्धवृत्त का परिमाप का फॉर्मूला होता है।
तो ये चीज़ आप नोट कर सकते हैं अगर आपको नहीं पता है, ठीक है। अब इस फॉर्मूले को यहाँ रखेंगे कि r into pi plus two बराबर आपका छत्तीस उसने दे रखा है। तो हम रेडियस निकालेंगे, उसी से क्षेत्रफल निकलेगा। तो अब यहाँ पर आर को रहने दें और पाई की अगर बात करें तो पाई की वैल्यू होती है दोस्तों बाईस बटे सात। क्या होती है? बाईस बटे सात होती है। प्लस टू करेंगे और बराबर आपका छत्तीस है ही सही। अब यहाँ टू के अपॉन में कुछ नहीं है तो वन रख लेंगे और सात का एलसीएम लेंगे, सात और एक का एलसीएम सात, <clears throat> यहाँ आ जाएगा बाईस, एक से भाग लगाएंगे सात, सात दूनी चौदह, और आपका इधर आर तो है ही सही, इधर भी छत्तीस भी है ही सही। तो अब आप इनको जोड़ेंगे तो बाईस और चौदह को जोड़ेंगे तो छत्तीस बनेगा। कितना बन जाएगा? छत्तीस। तो ये आपका हो गया कितना? छत्तीस बटे सात, और इसको उधर ले जाएंगे तो ये बनेगा सात बटे छत्तीस। क्या बन जाएगा दोस्तों? सात बटे छत्तीस बन जाएगा। तो आप छत्तीस से छत्तीस को काटेंगे तो रेडियस निकल के आई उस अर्धवृत्त की कितनी निकल के आई? सेवन निकल के आई। अब उसने कहा है कि उसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो दोस्तों जो वृत्त का क्षेत्रफल होता है वो पाई आर स्क्वायर होता है। क्या होता है? वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, लेकिन अर्धवृत्त है तो उसको बटे दो भी करना पड़ेगा। तो बस इसको सोल्व कर लेंगे। पाई की वैल्यू दोस्तों बाईस बटे सात, रेडियस हम लोगों ने निकाली सात इंटू सात और बटे आपका दो है ही सही, तो दो उलट गुणित होकर के एक बटे दो हो जाएगा यहाँ पर। तो सात से सात कैंसिल, दो से ये बाईस ग्यारह बार कैंसिल, ग्यारह इंटू सात कितना हो जाएगा? सेवेंटी सेवन हो जाएगा दोस्तों, जो कि आप लोगों के ऑप्शन नंबर सी में आप लोगों को दिखाई दे रहा है। अगर आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी है तो आप लोगों को मिल जाता है एक नंबर, ठीक है। इसी प्रकार से इसी प्रकार से हम लोगों को पंद्रह क्वेश्चन करने हैं और उन पंद्रह ही क्वेश्चन में आप लोगों को आंसर चेक करना है कि आपका आंसर क्या आ रहा है और मेरा आंसर क्या आ रहा है। अगर सेम रहता है तो आपको नंबर दे लेना है और गलत होता है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जितने भी दोस्त देख रहे हैं अंत तक ज़रूर देखिएगा, आखिरी तक आप लोगों को ये वीडियो देखना है और <clears throat> साथ ही साथ अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में लिखना है कि जो भी आपका स्कोर रहेगा वो आप लोगों को कमेंट में लिखना है कि आप लोगों के नंबर कितने आए, तो मुझे पता चले कि आप लोगों को इस तरीके के क्वेश्चन और लाना है या क्वेश्चन चेंज करना है उस तरीके से, ठीक है। तो सभी स्कोर ज़रूर कमेंट करिएगा। अब क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं दोस्तों और देखिएगा क्वेश्चन नंबर टू में क्या लिखा हुआ है, किस तरीके से आप इसका आंसर यहाँ पर करेंगे। चलिए पढ़िएगा इसको। उसने कहा है कि एक बेलन की ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर है तथा इसका वक्र पृष्ठ दे रखा है क्षेत्रफल अट्ठासी वर्ग सेंटीमीटर, तो इसके आधार की त्रिज्या क्या हो जाएगी। तो ये तो बड़ा ही फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है कि बेलन यानी कि इस प्रकार की आकृति आपकी होती है। आप लोगों ने बेलन देखा होगा, है ना, इस तरीके का आपके घर में ड्रम वगैरह रखा हो, ड्रम नहीं रहते हैं तो वो ड्रम जो है वो बेलन के आकार का रहता है। उसकी ये हाइट है, है ना, ये इस तरीके से हाइट दे रखी है, ये चौदह। और उसने कहा है कि इसके वक्र पृष्ठ, वक्र का मतलब होता है मुड़ा हुआ, यानी कि ये जो चारों तरफ का जो एरिया है, ये जो चारों तरफ का एरिया है इसका, ये आपका अट्ठासी उसने दे रखा है। और वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल कहलाता है टू पाई आर एच। क्या कहलाता है दोस्तों? टू पाई आर एच। तो टू पाई आर एच के बराबर में एटी एट उसने दे रखा है, तो हम लिख देंगे बड़ा आसानी से कि भैया टू पाई आर एच बराबर एटी एट उसने दे रखा है। उसने त्रिज्या पूछी है, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। यहाँ आपने टू लिखा, आपकी पाई की वैल्यू जो है दोस्तों वो है बाईस बटे सात और इंटू रेडियस, रेडियस अभी उसने दे नहीं रखी है तो आप आर लिख दीजिए, लेकिन उसने हाइट दे रखी है चौदह सेंटीमीटर, तो यहाँ चौदह लिखेंगे और बराबर में आप लोग यहाँ कर देंगे एटी एट। अब इसको सोल्व करेंगे दोस्तों तो दो से कर देंगे यहाँ पर, सात से करेंगे सात दूनी चौदह, अब बचा दो इंटू बाईस इंटू दो इंटू are, तो आर को यहाँ छोड़ दें तो ये बाकी तीनों यहाँ बटे में चले जाएंगे कि दो इंटू बाईस इंटू दो। अब दो से करा तो ये चौवालीस, बाईस से करा दो बार और दो से दो कैंसिल तो एक बचा यहाँ पर। तो आपकी जो रेडियस है वो कितनी है दोस्तों, एक सेंटीमीटर आपकी रेडियस हो जाएगी, जो कि ऑप्शन नंबर सी में आपका आंसर आ रहा है। अगर आप लोगों ने आंसर ये लगाया है तो आप लोगों के हो चुके हैं दो नंबर, और अगर ये गलत है तो आपके अभी तक एक नंबर है। ठीक है, तो इस तरीके से ये चीज़ें आप लोगों को करते हुए चलना है, स्कोर चेक करते हुए चलना है। अभी दो क्वेश्चन हो चुके हैं, आपके कितने नंबर आए हैं ये चेक करना है। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर थर्ड पे चलते हैं, देखेंगे क्या है थर्ड क्वेश्चन, है ना, और चेक करेंगे क्या लिखा हुआ है। ठीक है, चलिए यहाँ पर देखेंगे सभी दोस्त <clears throat> क्वेश्चन नंबर थर्ड कि एक बेलन के आधार का व्यास बयालीस सेंटीमीटर है तथा इसके वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल तेरह सौ बीस है, तो इस बेलन की ऊंचाई क्या होगी। तो दोस्तों अभी आप लोगों ने जो ऊपर क्वेश्चन किया है उसमें अगर आप लोगों को वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल समझ में आया है या फिर टू पाई आर एच से आप लोग याद रख पाए हो कि इसके वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल टू पाई आर एच होता है, तो ये क्वेश्चन आप लोगों से ज़रूर बनना चाहिए। जितने भी दोस्त देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वो सभी दोस्त क्या करेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर निकालेंगे। दोस्तों हम लोगों को इसका आंसर निकालना है, तो आप लोग सोल्व करिएगा सभी दोस्त और आंसर निकालिएगा, है ना। देखते हैं कितने दोस्तों का आंसर आ गया है, है ना, और आप लोग चेक करना। ठीक है, यहाँ पर आप लिखेंगे टू पाई आर एच बराबर उसने दे रखा है कि तेरह सौ बीस है, तो आप यहाँ लिख दीजिएगा तेरह सौ बीस। ठीक है, अब उसने आधार का व्यास दे रखा है। देखो ये जो बेलन है इसके आधार यानी कि नीचे का जो पूरा एरिया है उसका व्यास यानी कि डायमीटर दे रखा है बयालीस, लेकिन हमको यहाँ रेडियस चाहिए, तो आपकी जो रेडियस हो जाएगी वो हो जाएगी इक्कीस यानी कि बयालीस की आधी। रेडियस हमेशा डायमीटर की आधी होती है, तो टू लिखेंगे। पाई की वैल्यू आप सभी दोस्तों को पता है बाईस बटे सात रखते हैं हम हमेशा, और यहाँ रेडियस उसने इक्कीस दे रखी है और हाइट आप लोगों को निकालनी है ऊंचाई, तो यहाँ एच लिख देंगे और बराबर में तेरह सौ बीस आपको लिख देना है। बस इसको सोल्व करेंगे दोस्तों तो सात तिया इक्कीस ये हो गया। अब यहाँ पर हाइट को अगर इधर छोड़ दें तो दो इंटू बाईस इंटू तीन जो है ये चला जाएगा यहाँ नीचे, दो इंटू बाईस इंटू तीन, क्योंकि यहाँ गुणे में है तो इधर आके बटे में हो जाएगा। तो आप इसको सोल्व करेंगे दोस्तों तो दो छंग बारह, एक बचा, दो छंग बारह फिर जीरो।
बाईस से करें तो बाईस तिया छाछठ यानी कि तीस है ना, और तीन से करें तो ये बन जाएगा दस, यानी कि आपकी जो ऊंचाई है, बेलन की ऊंचाई है, वो कितनी हो जाएगी, दस सेंटीमीटर हो जाएगी, जो कि ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जितने भी दोस्त देख रहे हैं जिनका दस सेंटीमीटर बिल्कुल सही आया है, उन लोगों का बिल्कुल सही है, ठीक है। तो स्कोर आप लोगों को साथ साथ में चेक करते हुए चलना है, ठीक है दोस्तों। बहुत बढ़िया आप लोग कर रहे हैं, उम्मीद करता हूँ जितने भी दोस्त मेरे हैं उनके तीन में से तीन अभी सही हुए होंगे, ठीक है, और किसी का एक आध गलत भी हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सभी दोस्त क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे और करने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर क्या दिया है और आप लोगों का आंसर यहाँ पर क्या आ रहा है कि एक घन की प्रत्येक भुजा को दुगना करने पर इसके संपूर्ण पृष्ठ के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी। दोस्तों अब घन क्या होता है, क्यूब। क्यूब यानी कि ऐसी आकृति जो जैसे कि आप लूडो अगर खेलते हैं तो लूडो में जो आपका वो पासा होता है, पासा आपका क्यूब की आकृति का होता है जिसकी सभी साइड जो है वो इक्वल होती है। इस तरीके की आकृति को क्यूब कहा जाता है या हिंदी में घन कहा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर होता क्या है कि इसका संपूर्ण पृष्ठ होता है, आयतन होता है। अगर आयतन की बात करें दोस्तों तो घन का आयतन होता है हमेशा ए क्यूब, यानी कि भुजा का क्यूब कर देने पर आयतन निकल के आता है। और संपूर्ण पृष्ठ की अगर बात करें तो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल कहलाता है सिक्स ए स्क्वायर। क्या कहलाता है दोस्तों, सिक्स ए स्क्वायर। तो ये आपके होते हैं, ठीक है। और अब उसने कहा है कि इसकी भुजा को दुगना कर दें, यानी कि जो भी भुजा रही हो, जैसे कि मान लो इसकी भुजा एक है और इसकी भुजा को दुगना कर दिया जाए तो संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल जो पहले आ रहा था उससे अब जो है कितना प्रतिशत ज़्यादा आएगा, तो वो हम लोगों को निकालना है। तो देखो बड़ा ही ईजी है। अगर बात करें हम लोग दो घन की, तो एक पहला घन मान लीजिए ए है, ठीक है, जिसकी भुजा एक है, और दूसरा घन है हमने बनाया बी, अगर दुगना करने पर तो इसकी भुजा एक की जगह हो गई है दो। अब उसने कहा है कि इसका संपूर्ण पृष्ठ, तो बात करें संपूर्ण पृष्ठ की तो वो होता है सिक्स ए स्क्वायर, और इसका भी क्या होगा सिक्स ए स्क्वायर। और सिक्स ए स्क्वायर का मतलब होता है सिक्स इंटू ए का स्क्वायर यानी कि वन का स्क्वायर, तो वन इंटू वन यानी कि इसका संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना आया, केवल छः आया। लेकिन इसका कितना आएगा दोस्तों, तो छः यहाँ पर दो इंटू दो, तो दो दूनी चार, चार इंटू छः कितना हो जाएगा चौबीस। तो पहले संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना था, छः था, अभी बढ़ करके चौबीस हो गया है, तो कितनी वृद्धि हुई है दोस्तों, तो छः से चौबीस हुआ यानी कि छः अठारह छः चौक चौबीस, यानी कि अट्ठारह की वृद्धि हुई है। किस पर वृद्धि हुई है दोस्तों, छः पर। तो जो जितने बढ़ता है वो ऊपर और जिस पे बढ़ता है वो नीचे, और प्रतिशत निकालना है तो गुणा सौ का करना पड़ता है। तो आप गुणा करेंगे छः या अट्ठारह और तीन गुणित सौ यानी कि तीन सौ परसेंट, यानी कि तीन सौ प्रतिशत थ्री हंड्रेड परसेंट की यहाँ पर वृद्धि हो जाएगी। और ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों। तो बड़ा ही आसान सिंपल क्वेश्चन यहाँ पर है ना, और इसका आंसर 300 परसेंट आ रहा है कि घन की भुजा को अगर दुगना कर दिया जाए तो संपूर्ण पृष्ठ के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब यहाँ पर अगर आपका सही है तो आप लोगों को चार नंबर मिलते हैं, है ना, गलत है तो एक नंबर काट लेना है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फाइव बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान, ठीक है, सभी दोस्त करेंगे और देखेंगे कि क्या आंसर आप लोगों का आ रहा है, ठीक है। <clears throat> चलिए अब यहाँ पढ़ना क्या लिखा हुआ है कि त्रिभुज के कोण एक दो तीन के अनुपात में है, यानी कोई त्रिभुज है जिसके कोण एक दो तीन के अनुपात में, यानी कि कोण ये एक के बराबर है, ये दो के बराबर है, तो ये तीन के बराबर है। उसने कहा है कि तो दिए गए अनुपात के लिए सही त्रिभुज का चुनाव करेंगे, यानी कि जो अनुपात है वो किस त्रिभुज का होगा, समबाहु त्रिभुज का, विषमबाहु त्रिभुज का, समकोण त्रिभुज का, अधिक कोण त्रिभुज का। तो आप लोगों को आंसर लगाना है। देखो त्रिभुज को दो प्रकार से वर्गीकृत किया गया है, यानी कि क्लासीफाई किया गया है। आपके ट्रायंगल को दो प्रकार से डिवाइड किया गया है, एक तो साइड के अनुसार यानी कि जो भुजा है उसके आधार पर, और एक और किया गया है कोण यानी कि एंगल के आधार पर, यानी कि कोण के आधार पर और एंगल के आधार पर, ठीक है। तो साइड के आधार पर यानी कि भुजा के आधार पर तीन में बांटा गया है, जो कि होता है एक समबाहु, है ना, एक समद्विबाहु, है ना, और एक होता है विषमबाहु। और अगर कोण की बात करें तो एक होता है न्यून कोण त्रिभुज, एक होता है समकोण त्रिभुज, एक होता है अधिक कोण त्रिभुज। ये सारा आपको चैप्टर में मैंने पढ़ाया है, ट्रायंगल वाला चैप्टर आपके छः पार्ट में कंप्लीट करवाया है मैंने, है ना, जिसमें आप लोगों को सब कुछ बताया है कि ट्रायंगल की क्या क्या प्रॉपर्टी होती है, किस किस तरीके से इसको डिवाइड किया गया है और क्या क्या क्वेश्चन इसमें बन सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी फिलहाल क्वेश्चन को कर लेते हैं। उसने त्रिभुज के कोण दे रखे हैं एक दो तीन के अनुपात में। तो मैं आपको बता दूं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग हमेशा होता है दोस्तों 180 डिग्री। तो 180 डिग्री को यहाँ एक दो तीन के अनुसार बांटेंगे।
चलिए, तो मैं बता रहा था आप लोगों को कि इस तरीके से 180 डिग्री के कोण टोटल होते हैं। अब उसने कहा 1 2 3 का अनुपात है, तो 1 2 3 का अनुपात है तो तीनों को जोड़ेंगे क्योंकि तीनों कोणों का योग है। तो अगर ये वन एक्स है, ये दूसरा टू एक्स है और ये तीसरा थ्री एक्स है, तो बराबर 180 के बराबर कितना हो गया, एक और दो तीन, तीन और तीन छः, यानी कि सिक्स एक्स बराबर वन एटी हो गया। तो एक कोण कितने डिग्री का, 30 डिग्री का। तो ये 30 डिग्री का, तो 30 एकम 30 यानी कि एक कोण 30 डिग्री का, दूसरा 30 दूना 60 डिग्री यानी कि 60 डिग्री, और 30 तिया 90 डिग्री यानी कि 90 डिग्री। तो इस तरीके से आप लोगों का बनेगा। तो 90 डिग्री जब भी आ जाता है तो हमारा कोण जो कहलाता है या फिर हमारा त्रिभुज जो कहलाता है वो कहलाता है समकोण त्रिभुज, या फिर इंग्लिश में बोले तो राइट एंगल ट्रायंगल आपका कहलाता है। तो इस तरीके से इसका आंसर बिल्कुल क्या हो जाता है, समकोण त्रिभुज यहाँ पर हो जाता है। इस तरीके से करेंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा। उससे पहले एक जानकारी आप सभी दोस्तों के लिए कि कोई दोस्त ऐसा हो जो मैथ्स और रीजनिंग का कंप्लीट वीडियो कोर्स चाहता हो, यानी कि मैथ्स पढ़ना चाहता हो बिल्कुल बेसिक से, जैसे कि आपका बेलन वाला चैप्टर हो गया, ट्रायंगल वाला चैप्टर हो गया, या फिर जो भी चीज़ें आपको नहीं आ रही है वो बेसिक से हमारे कोर्स में पढ़ाई गई है, तो आप लोग बिल्कुल कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि अभी आपको फोर डबल नाइन में अवेलेबल हो जाएगा।
जो हमारे ऐप Layer 3 पे आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो आप बड़ी ही आसानी से कोर्स को प्राप्त कर सकते हैं, उसमें कुछ नहीं है, वीडियो कोर्स मिलेगा, सारे वीडियोज़ आपके पास रहेंगे, सारी पीडीएफ आप लोगों के पास रहेगी, तो आप बिल्कुल ज्वाइन हो सकते हैं कोर्स के अंदर, जो कि फोर डबल नाइन में अवेलेबल है। और कोई समस्या आती है आप लोगों को, अगर कोर्स परचेस करने में कोई दिक्कत आ रही है, तो आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, double nine double seven six five one two eight two. इस नंबर पे आप लोग संपर्क कर सकते हैं कोर्स की जानकारी के लिए और आप लोग कोर्स यहाँ पर परचेस कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और पांच क्वेश्चन हो चुके हैं, आप लोग देखिएगा पांच में से आपके कितने नंबर आए। और क्वेश्चन नंबर सिक्स पर नज़र डालते हैं और देखते हैं क्या लिखा हुआ है, किस तरीके से आप इसका आंसर यहाँ पर करेंगे। देखो यहाँ लिखा हुआ है दस क्रमागत संख्याएं दी गई हैं, मध्य में दी गई दो संख्याओं का औसत तेरह दशमलव पाँच है, तो प्रथम छह संख्याओं का योगफल क्या हो जाएगा। तो देखो बड़ा ही आसान है, जैसे कि मैं बात करूं कि यहाँ पर दो संख्याएं हैं नौ और दस, तो इनका औसत क्या होगा। तो देखो औसत क्या होता है कि दो संख्याओं को जोड़ते हैं और दोनों संख्याओं को जोड़ करके बटे दो का भाग लगाएंगे, यानी कि औसत बराबर यही होता है कि संख्याओं का योग बटे कुल संख्या। अब जैसे कि उसने कहा है कि दस संख्याएं हैं, लेकिन उसमें से सब क्रमागत हैं, यानी कि क्रम में हैं। जैसे कि मान लो बात करें एक दो तीन चार पाँच, उसने कहा कि मान लो यहाँ पर इनका औसत पूछे तो तीन हो जाएगा, है ना। लेकिन अगर मान लो इन दोनों का औसत क्या है, तीन और चार का औसत क्या है, तो वो आता है साढ़े तीन। क्या आ जाता है साढ़े तीन, क्योंकि तीन और चार को जोड़ेंगे और बटे दो कर देंगे। तो उसने कहा है कि दस संख्याएं हैं, लेकिन मध्य की दो संख्याओं का औसत साढ़े तेरह उसने दे रखा है, तो प्रथम छह संख्याओं का योगफल क्या हो जाएगा। तो दोस्तों बड़ा ही ईजी है, क्योंकि दस संख्याओं में बीच की संख्याएं कौन सी होगी, बिल्कुल मध्य की दो संख्याएं कौन सी होगी। तो बात करें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यानी कि बीच की संख्याएं कौन सी है, पांचवी और छठी, यानी कि ये दोनों संख्याएं जो हैं वो बिल्कुल मध्य की हैं, ठीक है। अब उसने कहा है कि चार इधर छूट गई, चार इधर, ये बीच की दो संख्याएं हैं। उसने कहा इनका औसत साढ़े तेरह है, यानी कि इनके औसत की अगर बात करें तो वो है थर्टीन पॉइंट फाइव। क्या है दोस्तों, तेरह दशमलव पाँच है। तो एक चीज़ नोट करना कि ये तेरह दशमलव पाँच है, मतलब ये संख्या तेरह होगी और ये संख्या क्या होगी, चौदह होगी। बात समझ जाना आप, ये तेरह है ये चौदह है, क्योंकि साढ़े तेरह कब आता है, जब तेरह और चौदह को जोड़ेंगे और बटे दो करेंगे तो साढ़े तेरह आएगा। और उसने कहा है कि ये सभी संख्याएं क्रमागत हैं, यानी कि क्रम में है, तो ये तेरह चौदह हो गई, तो ये पंद्रह हो गई, ये सोलह, ये सत्रह, ये अट्ठारह, और इधर की बात करें तो ये बारह, ये ग्यारह, ये दस और ये नौ। तो इस तरीके से तो उसने कहा कि प्रथम छह संख्याओं का योगफल क्या है, तो इन छह संख्याओं का योगफल क्या हो जाएगा, चौदह तक। तो यहाँ नौ से लगाकर चौदह तक इनका योगफल क्या होगा, तो आप जोड़ सकते हैं, है ना, इनको या तो जोड़ लीजिए या फिर क्या करेंगे, इनके औसत से गुणा कर लेंगे छः का। तो आप चाहें तो जोड़ लीजिए डायरेक्ट कि यहाँ पर कितना योगफल हो जाएगा। तो आप बात करें
तो नौ और दस उन्नीस, उन्नीस और ग्यारह कितना होता है तीस, तीस और यहाँ पर आप होता है तीस और तीस उनचालीस, यानी कि सेवेंटी नाइन, तीस और तीस साठ, सिक्सटी नाइन यहाँ पर आंसर आ जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा, सिक्सटी नाइन हो जाएगा। तो जितने भी दोस्त देख रहे हैं, समझ रहे हैं, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर सिक्सटी नाइन होगा। अगर अब आपका भी आंसर सिक्सटी नाइन है तो बिल्कुल करेक्ट आप लोगों का आंसर यहाँ पर हो जाता है। इस तरीके से हम लोग करेंगे। हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा और करने की कोशिश यहाँ पर करिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा और करने की कोशिश करिएगा क्या लिखा हुआ है, ध्यान से पढ़िएगा और आंसर निकालिएगा। उसने क्या दिया है, उसने कहा यदि एक अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, यानी कि एक अर्धवृत्त है इस तरीके से, है ना, वृत्त तो नहीं है ये, है ना, कटोरी ज़्यादा लग रही है, चलो आज छोड़ो कोई बात नहीं, ठीक है। तो यहाँ उसने कहा कि अर्धवृत्त का क्षेत्रफल सिक्स नाइन थ्री वर्ग सेंटीमीटर है, तो इसकी त्रिज्या सेंटीमीटर में आप ज्ञात कीजिए कि इसकी त्रिज्या क्या रही होगी। तो देखो पूरे वृत्त का क्षेत्रफल आप लोगों को पता है कि पूरा जो सर्कल होता है उसका क्षेत्रफल आपको पता है पाई आर स्क्वायर होता है, लेकिन अगर अर्ध कर दें यानी कि आधा कर दें तो आप इसको भी क्या कर दीजिए, आधा कर दीजिए। तो ये अर्धवृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर बटे दो, ठीक है। तो आप इसको पुट करिएगा कि अर्धवृत्त का क्षेत्रफल यानी कि पाई आर स्क्वायर बटे दो बराबर दे रखा है सिक्स नाइन थ्री। तो आप इसको सोल्व करेंगे दोस्तों तो ये जो टू अपॉन में है ये इधर जाके गुणे में हो जाएगा, है ना। तो पाई की अगर बात करें तो पाई होता है बाईस बटे सात और आर हमको पता नहीं है, आर स्क्वायर बराबर, और यहाँ लिख रखा है six nine three into two. तो ये जो बाईस बटे सात है दोस्तों ये बराबर के उधर जब जाता है तो ये हो जाता है सात बटे बाईस। क्या हो जाता है दोस्तों, सात बटे बाईस हो जाता है। और अगर दो से इस बाईस को काटें तो दो एकम दो, दो एकम दो, तो ग्यारह बचा, और ग्यारह से इसको काटते हैं तो ग्यारह छंग छाछठ ये, और यहाँ तीन बचा ग्यारह तिया तैंतीस, तो तिरसठ इंटू सात हो रहा है, तो सात तिया इक्कीस का एक, हासिल लगा दो, सात छंग बयालीस और दो चौवालीस, यानी कि चार सौ इकतालीस आर का स्क्वायर आ रहा है। तो आर का स्क्वायर बराबर चार सौ इकतालीस हुआ, यानी कि किसका स्क्वायर चार सौ इकतालीस होता है, तो आपको पता है कि इक्कीस का स्क्वायर यहाँ पर चार सौ इकतालीस होता है। तो इसका करेक्ट आंसर यानी कि बिल्कुल राइट आंसर आप लोगों का हो जाएगा ट्वेंटी वन, यानी कि उस अर्धवृत्त की जो त्रिज्या है वो आपकी कितनी है दोस्तों, इक्कीस है। ठीक है, चलिए चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर एट आप सभी दोस्त देखिएगा और करने की कोशिश यहाँ पर करिएगा। क्या लिखा हुआ है कि एक कोर्ट का, यानी कि कोर्ट है ना, कोर्ट समझ लीजिए, एक कोर्ट का अंकित मूल्य क्रय मूल्य का दुगना है। छत्तीस प्रतिशत का लाभ कमाने के लिए छूट का मान प्रतिशत में क्या होना चाहिए। देखो यहाँ पर दो तीन चीज़ें हैं। एक होता है अंकित मूल्य। अंकित मूल्य का मतलब होता है यानी कि मार्केट प्राइस या एमआरपी, यानी कि मैक्सिमम रिटेलिंग प्राइस, यानी कि जो उस पर टैग लगा होता है।
जैसे कि इस तरीके का टैग नहीं होता जिस पे यहाँ उन्नीस सौ निन्यानवे लिखा हुआ रहता है, तो फिर अपन कहते हैं कि ये तो अच्छा नहीं है, है ना। फिर अपन देखते हैं कि दो सौ निन्यानवे लिखा हुआ है, तो यही तो चाहिए था, है ना, वो वाली चीज़ें, तो वो होता है एमआरपी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर डिस्काउंट क्या होता है, डिस्काउंट वो होता है जो दुकानदार देता है, यानी कि वो दुकानदार जो है वो एमआरपी पे कुछ लेस करता है दस परसेंट, ऐसा कुछ भी आपने देखा हो तो वो कैलकुलेटर लेके वो कुछ नहीं करता, दो बटन दबा के कट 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 करके कुछ भी बोल देता है कि हाँ पंद्रह सौ इतने हुए। अपन भी मान लेते हैं कि चलो ठीक है दुकानदार है तो सही कह रहा होगा, ठीक है, वो वाली बात है। तो वो होता है डिस्काउंट। और लाभ जो होता है वो होता है कि दुकानदार कितना कमाएगा। जैसे दुकानदार जो है कुछ ना कुछ कमाने के लिए ही बैठा है, यानी कि वो ऐसा नहीं है कि बाज़ार से पाँच सौ रुपये की टी शर्ट ला करके आपको पाँच सौ रुपये में दे देगा, तो वो आपकी सेवा के लिए नहीं बैठा है, उसके भी बच्चे बच्चे हैं, है ना, <laughs> तो वो वाली चीज़ है, ठीक है। तो इस तरीके से अब यहाँ पर उसने कहा कि वो जो अंकित मूल्य है वो क्रय मूल्य का दुगना है, यानी कि मान लीजिए कोई दुकानदार है, है ना, सेठ जी बनाने पड़ते हैं, आप लोगों को यूँ समझ में नहीं आता है, ठीक है। तो ये जो सेठ जी हैं ये हमेशा मुस्कुराएंगे क्योंकि ये जो है वो लाभ कमा रहे हैं, ठीक है। तो लाभ जो व्यक्ति कमाता है वो खुश रहता है। देखो अब उसने कहा कि अंकित मूल्य जो है वो क्रय मूल्य का दुगना कर रहे हैं। मान, मान लीजिए कोई जो चीज़ है वो सेठ जी सौ रुपये में लेकर के आए, ठीक है, बेचने के लिए, पर उन्होंने क्रय मूल्य सौ था लेकिन उस पर अंकित कितना किया, डायरेक्ट सौ रुपये की चीज़ पे उन्होंने कितना लिख दिया, दो सौ रुपये लिख दिया। कितना लिख दिया भाई साहब, दो सौ रुपये। अब सेठ जी ने कहा कि हमको ये जो सौ रुपये है इस पे कम से कम छत्तीस परसेंट का लाभ चाहिए, यानी कि सौ रुपये की चीज़ को वो कितने रुपए में बेचना चाहते हैं, एक सौ छत्तीस रुपये में बेचना चाहते हैं। सेठ जी ने कहा कि मेरे सौ रुपये की चीज़ पे मेरे को एक सौ छत्तीस रुपये मिलना चाहिए, ठीक है। अब अपन गए, है ना, खरीदने, अब उन्होंने देखा दो सौ रुपये की चीज़ है, ठीक है। अब उन्होंने मगजमारी करी इनसे, मैंने कहा कि यार दो सौ रुपये तो ज़्यादा हो रहे हैं, ये वगैरह करते ही है, हर व्यक्ति करता है, ठीक है। तो अब ये जो दो सौ रुपये हैं इस पर सेठ जी कहेंगे कि मैं कुछ ना कुछ डिस्काउंट दे रहा हूँ, घबराओ मत। तो अपन खुश हो जाते हैं कि भैया दो सौ रुपये की चीज़ कम कर रहे हैं ये। तो ये क्या करेंगे कि एक सौ छत्तीस कमाने के लिए दो सौ को कितना कम कर रहे हैं, तो आप देख पा रहे हैं कि चौंसठ रुपये की कमी ये यहाँ पर कर रहे हैं, यानी कि दो सौ रुपये से एक सौ छत्तीस में बेचना है इनको, तो चौंसठ रुपये का डिस्काउंट इन्होंने दिया। अब ये जो चौंसठ रुपये का डिस्काउंट है ये किस पर दिया इन्होंने, दो सौ रुपये पर, और ये परसेंटेज कितना है तो गुणा सौ का कर देंगे, तो दो जीरो से दो जीरो काटी और दो से काटा तो यहाँ पर आ गया है बत्तीस परसेंट, यानी कि सेठ जी ने क्या किया है, बत्तीस प्रतिशत का डिस्काउंट दिया है, यानी कि थर्टी टू परसेंट का इन्होंने लेस किया है। तो इस तरीके का क्वेश्चन ये है। वैसे भी ये पूरा चैप्टर मैंने करवा रखा है, डिस्काउंट वाला चैप्टर, ठीक है। आपका जो कोर्स है उसमें प्रॉफिट एंड लॉस के दो सौ क्वेश्चन मैंने करवाए हैं, प्रॉफिट एंड लॉस के दो सौ क्वेश्चन जिसमें ग्यारह टाइप आपकी कवर की है, और यहाँ पर अलग से डिस्काउंट वाला चैप्टर भी मैंने करवाया है। तो डिस्काउंट वाले चैप्टर में भी छः टाइप के क्वेश्चन बनते हैं कि अंकित मूल्य से क्रय मूल्य ज्ञात करना, क्रय मूल्य से अंकित मूल्य ज्ञात करना, विक्रय मूल्य से अंकित मूल्य ज्ञात करना, छः टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। वो छः टाइप के हंड्रेड क्वेश्चन मैंने आपको करवाए हैं।
तो आप लोगों ने कोर्स में देखा होगा अच्छे से, ये सारी चीज़ें आपको करवा रखी है बिल्कुल बेसिक से, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। और आप लोग स्कोर चेक करते हुए चलना दोस्तों, कहीं स्कोर ना भूल जाएं आप, है ना। तो चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेना, क्या लिखा हुआ है कि भैया एक हज़ार तिरालीस को किसी संख्या से भाग देने पर भागफल ग्यारह शेषफल बीस प्राप्त होता है, तो भाजक ज्ञात कीजिए। देखो दो तीन चीज़ें होती हैं, मैं आपको बता दूं। जैसे कि मान लीजिए तीन का भाग मैंने बाईस में लगाया, तो तीन का भाग जैसे लगाते हैं तीनों सातों इक्कीस, है ना, यहाँ इक्कीस आया, बचा एक। तो ये जो दो चार चीज़ें हैं इनको मैं बता दूं, ये जो तीन है ये कहलाता है भाजक, यानी कि जिससे भाग लगा रहे हैं। ये जो सात है ये कहलाता है भागफल, है ना, ठीक है। और ये जो एक है ये आपको पता ही होगा, ये कहलाता है शेषफल, ठीक है। और ये जो बाईस है जिस पे भाग लगा रहे हैं ये कहलाता है भाज्य, ठीक है। तो ये दो चार चीज़ें हैं, ये आप लोगों को समझना होगी कि भाजक, भाज्य, भागफल, शेषफल क्या होता है, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। उसके अलावा एक एक चीज़ होती है कि जब भी आपको ये भाज्य निकालना हो, जब भी ये भाज्य निकालना हो तो वो कह वो निकालने के लिए आप भाजक का गुणा भागफल में करें, यानी कि भाजक गुणित भागफल प्लस शेषफल आप कर दें तो भाज्य आपको मिल जाता है। जैसे कि ये जो तीन है, इस तीन का गुणा आप सात में कर दें तो तीन सात इक्कीस और शेषफल एक यानी कि जोड़ दे तो आपको बाईस प्राप्त होता है, जो कि भाज्य कहलाता है। तो आप लोगों का एक बेसिक फॉर्मूला यहाँ पर बनता है कि भाज्य बराबर भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल, भाजक गुणित भागफल प्लस शेषफल, ये फॉर्मूला आप लोगों का बनता है। अब यहाँ पर हो क्या रहा है दोस्तों, उसने कहा कि एक हज़ार तिरालीस को किसी संख्या से भाग देने पर, अब एक हज़ार तिरालीस में भाग दे रहे हैं किसी संख्या से, यानी कि एक हज़ार तिरालीस क्या हो गया, भाज्य हो गया, ठीक है। और भाजक उसने कहा पता नहीं है तो भाजक की जगह एक्स लिख देंगे, और भागफल उसने दे रखा है कि भैया भागफल जो है वो क्या है, ग्यारह है, तो आप यहाँ ग्यारह लिख दीजिए, प्लस शेषफल उसने कहा कि बीस प्राप्त होता है तो यहाँ लिख देंगे बीस। तो इससे आपका आंसर आ जाएगा कि आप भाजक निकालना चाहते हैं तो एक्स की वैल्यू निकल जाएगी। अब ये ध्यान रखना कि अगर यहाँ प्लस का बीस है, अगर ये प्लस का बीस बराबर के उधर जाता है तो ये माइनस का बीस हो जाता है। क्या हो जाता है दोस्तों, माइनस का बीस, ठीक है। जैसे कि शरारती बच्चा जो है वो मामा के गांव से खुद के गांव आता है तो वो ठीक ठाक हो जाता है, वैसे के वैसे ये प्लस का है लेकिन इधर आके चुपचाप माइनस का हो जाता है। तो तीन में से जीरो गया तीन, चार में से दो गया दो, दस का दस, तो एक हज़ार तेईस आ रहा है एक्स इंटू ग्यारह के बराबर, यानी कि ग्यारह एक्स के बराबर कितना आ गया है, एक हज़ार तेईस। ग्यारह से इसको काटेंगे तो ग्यारह नम निन्यानवे यानी कि नाइन्टी नाइन, और बचा यहाँ पर कितना बचेगा तीन, तो ग्यारह तिया तैंतीस, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ गई है दोस्तों, नाइन्टी थ्री। तो भाजक की अगर बात करें तो वो आपका क्या हो जाएगा, नाइन्टी थ्री हो जाएगा। तो अगर आप लोगों को ये बात पता थी या नंबर सिस्टम वाला चैप्टर आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा है, उसमें ग्यारह टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, है ना, तो वो अगर आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा है दोस्तों तो फिर आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, बड़ी ही आसानी से आप लोगों ने ये क्वेश्चन सोल्व कर लिया होगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आप लोगों का टेन वाला देखिएगा और करने की कोशिश यहाँ पर करिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या लिखा हुआ है, आप सभी दोस्त इसका आंसर निकालिएगा कि क्या आंसर आप लोगों का बन रहा है। उसने क्या कहा है, पढ़िएगा ध्यान से। उसने कहा है दोस्तों कि एक वृत्ताकार मैदान की परिधि चौवालीस सेंटीमीटर यानी कि फोर्टी फोर सेंटीमीटर है। यदि इस मैदान में कोई गाय सात वर्ग मीटर क्षेत्रफल चारा यानी कि सात वर्ग मीटर का जो एरिया है वो एक दिन में चर लेती है तो पूरे मैदान की घास चरने में उसे कितने दिन का समय यहाँ लगेगा। तो देखो मान लो <clears throat> एक दिन में वो सात वर्ग मीटर चरती है। अब मैंने कह दिया आपसे कि पूरा एरिया इक्कीस वर्ग मीटर का है तो कितने दिन लग जाएंगे, तीन दिन लग जाएंगे। मैं कह दूं कि चौदह वर्ग मीटर है तो आप कहेंगे दो दिन में, मैं कहूं कि सत्तर वर्ग मीटर है तो आप कहेंगे दस दिन लगेंगे। इस प्रकार से तो आपको पूरा एरिया निकालना पड़ेगा कि जो वृत्ताकार मैदान है यानी कि इस तरीके का जो पूरा सर्कल वाला एरिया है वो एरिया कितना है। और सर्कल के एरिया की अगर बात करें या फिर वृत्त के एरिया की हम लोग बात करें, वृत्त का क्षेत्रफल कहलाता है दोस्तों पाई आर स्क्वायर. क्या कहलाता है, पाई आर स्क्वायर. और अगर इसके सरकमफ्रेंस की बात करें या फिर इसके परिमाप की बात करें, जो चारों तरफ का लंबाई होती है, है ना, इसके गोल गोल जो लंबाई होती है वो परिधि कहलाती है और उसका फॉर्मूला होता है दोस्तों टू पाई आर. क्या होता है, टू पाई आर. और परिधि उसने दे रखी है तो हम लोग यूं लिख सकते हैं कि भैया इसका जो टू पाई आर वैल्यू जो होती है यानी कि टू पाई आर होता है वो बराबर है फोर्टी फोर के। तो हम इससे रेडियस की वैल्यू निकालेंगे यानी कि टू इंटू पाई मतलब बाईस बटे सात और आर बराबर चौवालीस। तो आप क्या करेंगे कि ये जो दो और बाईस है गुणे में ये चला जाएगा बटे में और ये जो सात बटे में है ये चला जाएगा ऊपर गुणे में। तो यहाँ पर दो इंटू बाईस यानी कि चौवालीस से चौवालीस खत्म, तो रेडियस बराबर आपकी आ गई सात कि जो भी आपका जो आ, सर्कुलर यानी कि वृत्ताकार मैदान है उसकी जो रेडियस है वो है आपकी सात। ठीक है, ये चीज़ आपको समझ में आ गई। अब वो एरिया हमको निकालना है कि ये जो पूरा एरिया है अंदर का ये कितना है। तो ये निकालने के लिए आपको एरिया का फॉर्मूला यानी कि क्षेत्रफल का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा जो कि है पाई आर स्क्वायर. क्या है दोस्तों, पाई आर स्क्वायर. तो पाई आपका बाईस बटे सात और रेडियस हम लोगों ने अभी निकाली सात। ठीक है, तो यहाँ सात से सात कैंसिल करेंगे, बाईस इंटू सात कर देंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ चौपन हो जाएगा कि एक सौ चौपन मीटर स्क्वायर का ये पूरा एरिया है। उसने कहा कि ये जो गाय हैं ये एक दिन में केवल क्या करती है, सात वर्ग मीटर का एरिया चरती है। यानी कि मान लीजिए ये छोटा सा एरिया जो है ये एक दिन में चरती है वो सात है, तो ये पूरा चरने के लिए उसे कितने दिन लगेंगे, तो एक सौ चौपन में क्या कर दीजिएगा आप, एक दिन का भाग लगा दीजिएगा, तो सात का भाग लगाएंगे तो सात दूनी चौदह, एक बचा सात दूनी चौदह, यानी कि कुल बाईस दिन में वो जो गाय हैं वो इस सर्कुलर यानी कि वृत्ताकार मैदान का पूरा घास जो है वो चर लेगी। तो इस तरीके के क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आते हैं तो आप सभी दोस्त कर लेंगे। वैसे सर्कल वाला चैप्टर भी अच्छे से पढ़ा रखा है, सारी चीज़ें आप लोगों को बता रखी है। सर्कल में भी आप लोगों का जो जीवा वाला क्वेश्चन आता है, है ना, कि एक जीवा की लंबाई इतनी है, वो जो केंद्र से है पाँच मीटर की दूरी पर है तो उसकी त्रिज्या क्या हो जाएगी, जीवा की लंबाई क्या हो जाएगी। तो इस तरीके के क्वेश्चन आप लोगों के सारे उसमें करवा रखे हैं, आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो अभी तक आपके दस में से कितने नंबर आए हैं आप लोग चेक करते चलिएगा। साथ साथ में पंद्रह क्वेश्चन हम लोग आज करने वाले हैं। अगर अच्छा रहा और आप सभी दोस्तों के कमेंट वगैरह आए तो हम लोग इसको सीरीज़ को कंटिन्यू ही रखेंगे, ताकि आप लोगों की रेगुलर यहाँ पर तैयारी चेक की जा सके कि आप लोगों के कितने नंबर यहाँ पर आ रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं दोस्तों। और यहाँ पर जो लोग ऐसे हैं जिनको ये सारे चैप्टर पढ़ना है, अभी बिल्कुल बेस बनाना है अच्छे से, तो आप बिल्कुल बेस के लिए यहाँ पर जा सकते हैं। पूरा चैप्टर वाइज वीडियो कोर्स आप लोग पढ़ सकते हैं, जो कि हमारे ऐप Layer 3 Education पे आप लोगों को मिल जाएगा। और कोर्स परचेस करने में कोई दिक्कत आती है तो आप बिल्कुल MP police MPSI का कोर्स बिल्कुल परचेस कर सकते हैं। आप इस नंबर पर मैसेज कर देना, फ़ोन लगा लेना, double nine double seven six five one two eight two, ठीक है। तो आप लोगों को कोर्स मिल जाएगा। और ये जो कोर्स है मैं आपको बता दूं, ये कोर्स आप लोगों की जो एग्जाम डीएसएसबी भी आ रही है, बहुत सारे दोस्त डीएसएसबी की तैयारी कर रहे हैं, वो भी इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसमें भी मैथ्स और रीजनिंग आपकी आ रही है बिल्कुल चैप्टर वाइज, है ना। तो आप लोग बिल्कुल चैप्टर वाइज तैयारी के लिए यहाँ पर कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर हम लोग अगर चलें तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि क्या दिया हुआ है और आप किस तरीके से इसको करेंगे। क्या लिखा हुआ है दोस्तों, यहाँ चेक करना। उसने कहा है कि एक आयताकार मैदान की लंबाई उसकी चौड़ाई से तीन गुना है, यानी कि आयताकार अगर बात करें तो रेक्टेंगल वाले एरिया की बात हो रही है, रेक्टेंगल यानी कि आयताकार। उसने कहा कि लंबाई जो है उस चौड़ाई से तीन गुना है। चौड़ाई आपकी अगर आप वन एक्स मानते हैं तो लंबाई इससे तीन गुना हो जाएगी, मतलब कितनी हो जाएगी दोस्तों, थ्री एक्स हो जाएगी। उसने कहा कि इस मैदान का परिमाप 800 मीटर है। परिमाप की अगर बात करें, मैंने बताया था कि चारों तरफ का जो लंबाई है वो अगर आप जोड़ लें तो वो ही परिमाप आपका कहलाता है। उसने कहा कि मैदान की लंबाई क्या हो जाएगी ये आप लोग बताइए दोस्तों। तो बड़ा ही आसान सिंपल है, आप लोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि यहाँ पर उसने कहा कि लंबाई चौड़ाई से तीन गुना है। और परिमाप की बात करें तो आयता आयताकार मैदान का परिमाप या फिर आयत का परिमाप होता है two into L plus B होता है। क्या होता है, two into L plus B. यानी कि देखो आप अगर आप समझे तो इसको लंबाई कहते हैं, इसको भी लंबाई, ये चौड़ाई और ये चौड़ाई, अगर चारों को जोड़े तो एल प्लस बी और एल प्लस बी, ठीक है। तो आप देखिए दो बार एल आ रहा है, दो बार बी आ रहा है और दो को कॉमन ले ले तो एल प्लस बी अंदर बचेगा। तो इस तरीके से परिमाप का फॉर्मूला बना है। तो आप लिख सकते हैं कि टू इंटू एल प्लस बी बराबर उसने 800 दिया है, तो आप यहाँ 800 लिख सकते हैं। और उसने कहा कि लंबाई चौड़ाई से तीन गुना है, अगर चौड़ाई को एक्स मानते हैं, वन एक्स मानते हैं, तो लंबाई इसकी तीन गुना यानी कि थ्री एक्स हो जाएगी। तो लंबाई चौड़ाई मैंने लिख दी, यहाँ दो लिख दिया और बराबर कितना हो जाएगा 800। उसने कहा कि सभी को अगर ये करें तो दो से इसको काटे तो ये बन जाएगा 400 और ये थ्री एक्स और वन एक्स मिलाकर फोर एक्स बराबर 400, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी दोस्तों, हंड्रेड हो जाएगी। अब हंड्रेड तो यहाँ आंसर दे रखा है, पर आपको हंड्रेड नहीं लगाना है, उसने लंबाई पूछी है दोस्तों। तो ये जो एक्स आया है, आप लोग अगर बात सुने सुने तो ये एक्स है और इसकी तीन गुनी लंबाई थी, तो अगर ये सौ है तो इसकी तीन गुना यानी कि तीन सौ आपकी क्या हो जाएगी, लंबाई हो जाएगी। तो तीन सौ मीटर इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। जितने भी दोस्त देख रहे हैं, सुन रहे हैं, अगर आपका तीन सौ आंसर है तो आप लोगों का बिल्कुल सही है, ठीक है। और चेक करते हुए चलना है कि कितने नंबर आप लोगों के आ रहे हैं, और आपको कमेंट बॉक्स में लिखना भी है कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, है ना, और आप चाहते हैं कि सीरीज़ कंटिन्यू रहे तो आप कमेंट ज़्यादा करिएगा, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को करना है, लाइक भी कर देना है, ठीक है। क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, कुछ सीखने को मिल रहा है तो बिल्कुल लाइक और कमेंट आप कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे, देखते हैं क्या लिखा हुआ है और इसका आंसर निकालने की कोशिश यहाँ पर करते हैं। उसने कहा कि एक वर्गाकार मैदान के चारों तरफ बाड़ लगा रहे हैं। वर्गाकार का मतलब समझना, यहाँ दो तीन चीज़ें आती है। आप बहुत सारे दोस्त वृत्ताकार में और वर्गाकार में कंफ्यूज रहते हैं, तो मैं कह दूँ वृत्त का मतलब होता है सर्कुलर और वर्ग का मतलब होता है स्क्वायर वाला। स्क्वायर यानी कि जिसकी ऑल साइड क्या हो, इक्वल हो। मैंने अभी इक्वल नहीं बनाई है, पर आप समझ जाना कि इस तरीके का जिसकी सभी भुजाएं क्या हो, समान हो, ठीक है, इस तरीके से। तो उसने कहा कि ऐसा जो एरिया है या फिर ऐसा जो मैदान है, इसके चारों तरफ बाड़ लगाने का खर्चा बारह हज़ार का आया है, ठीक है। उसने कहा यदि बाड़ लगाने की दर यानी कि रेट जो है वो तीस रुपये प्रति मीटर के, भैया एक मीटर के तीस रुपये अपन लेंगे, ठीक है। उसने कहा कि वर्गाकार मैदान का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, यानी कि ये जो अंदर का एरिया है, उस मैदान के अंदर का एरिया है वो, वो कितना है दोस्तों। तो देखो बात करें यहाँ पर आ, आ, खर्चे की, तो वो किस तरीके से काउंट होगा कि भैया <clears throat> चारों तरफ का जो एरिया है वो चारों तरफ की जो लंबाई है वो कितनी है वो निकालना पड़ेगी। ये नहीं कि उसने कहा कि एक मीटर के तीस रुपये लेंगे, मान लो जैसे कि ये यहाँ से यहाँ तक एक मीटर हो रहा है तो इसके वो तीस रुपये ले रहे हैं। तो पहले तो आप देखो कि ये चारों तरफ का कितना मीटर होगा, तो वो वो मान लीजिए आप एक्स कि चारों तरफ कुल मिला के एक्स मीटर है, उसमें आप अगर तीस रुपये का गुणा कर दें, यानी कि जैसे कि मान लो एक मीटर के तीस रुपये ले रहा है, तो अगर दो मीटर होता तो साठ रुपये, तीन मीटर होता तो नब्बे रुपये, दस मीटर होता तो तीन सौ रुपये, इस तरीके से। तो मैंने एक्स का गुणा तीस में किया और बराबर में कितने रुपए उसके टोटल लगे, उसने कहा कि भैया बारह हज़ार रुपये का खर्चा आया। कितने का खर्चा आया? बारह हज़ार रुपये का, ठीक है, ये चीज़ आपको पता है। अब x की वैल्यू निकालना है तो ये जो तीस है ये बटे में चला जाएगा और एक जीरो से एक जीरो कटेगी, तीन चौक बारह, यानी कि चार सौ मीटर यहाँ पर आ रहा है कि ये जो परिमाप है चारों तरफ की लंबाई है वो कितनी है दोस्तों, 400 मीटर है। अब उसने कहा कि ये वर्गाकार मैदान है, मतलब इसकी सभी साइडें क्या है, इक्वल है। अब ये 400 मीटर टोटल चारों तरफ की लंबाई है, तो एक तरफ की लंबाई अगर देखें तो एक भुजा कितने मीटर की रही होगी, 100 मीटर की, यानी कि हर एक भुजा 100-100 मीटर की रही होगी। और अगर मैदान के क्षेत्रफल की मैं बात करूं तो क्षेत्रफल कहलाता है ए स्क्वायर, यानी कि भुजा का स्क्वायर। तो 100 का स्क्वायर यहाँ पर करना होगा, अंदर का एरिया निकालना है। तो 100 का स्क्वायर होता है दोस्तों 10,000 मीटर स्क्वायर, यानी कि 100 का स्क्वायर करें तो 10,000 आता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो आप सभी दोस्तों का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो बड़ी ही आसानी से सिंपल तरीके से आप सभी दोस्तों ने निकाल लिया कि इसके इस तरीके के क्वेश्चन जब भी आ जाए तो उनको कैसे डील करना है, किस तरीके से उनका आंसर यहाँ पर निकालना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ, और 12 में से आपके कितने सही हो रहे हैं ये चेक करते चलिएगा। क्वेश्चन नंबर 13 आप लोग देखें और करने की कोशिश करेंगे क्या लिखा हुआ है, ध्यान दीजिएगा और सोल्व करिएगा कि एक वर्ग की भुजा 10 सेंटीमीटर है, आ, इस वर्ग की भुजा को अगर दुगना कर दिया जाए तो परिमाप कितना गुना हो जाएगा। अब देखो बड़ा आसान है, यानी कि अगर भुजा को दुगना कर रहे हैं तो परिमाप भी दुगना ही होगा, डायरेक्ट आंसर आप लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको समझे कि क्या हुआ है तो बात समझे, एक वर्ग की बात की है तो अभी हम लोगों ने देखा है कि वर्ग क्या होता है, यानी कि ऐसी आकृति जिसकी सभी साइडें इक्वल हो। मान लीजिए इसकी भुजा दस सेंटीमीटर उसने दे रखी है, अगर आप कह रहे हैं कि वर्ग की भुजा को दुगना कर दें, मतलब दस की जगह आप ऐसा वर्ग बनाएं जिसकी भुजा इस दस की डबल यानी कि बीस हो, तो बोल रहा है परिमाप कितना गुना हो जाएगा, इसका परिमाप क्या रहेगा और इसका परिमाप क्या रहेगा वो निकालें अगर, तो परिमाप होता है चारों भुजाओं का योग, यानी कि दस इसकी भुजा है तो इसका परिमाप हो जाएगा चालीस, और अगर इसकी बीस भुजा है तो इसका परिमाप क्या हो जाएगा, बीस चौक अस्सी। तो आपका परिमाप पहले चालीस था, अभी अस्सी हो गया है, तो चालीस का कितना गुना है, ये दो गुना है, यानी कि आपका जो परिमाप है वो कितना गुना रहता है हमेशा, जितनी भुजा दुगनी जितनी करते हैं, जैसे भुजा को तीन गुना किया तो परिमाप भी कितना गुना हो जाएगा, तीन गुना, यानी कि भुजा को चार गुना किया तो परिमाप भी कितना हो जाएगा, चार गुना। लेकिन ये कंडीशन क्षेत्रफल में अलग होती है, जैसे क्षेत्रफल में स्क्वायर होता है, जैसे कि भुजा को अगर दो गुना करें तो क्षेत्रफल कितने गुना हो जाएगा, ये क्वेश्चन मान लो वो पूछ लेता, ठीक है। तो हम कैसे करते हैं, जैसे कि भुजा दस है तो इसका एरिया रहा होगा दस का स्क्वायर यानी कि सौ रहा होगा, मतलब एक वर्ग है जिसकी भुजा दस है तो इसका एरिया रहा होगा सौ। उसने कहा कि भुजा को अगर दुगना कर दे, मतलब भुजा दस की जगह हम लोग मान लो बीस कर दे, तो बीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा। तो अब जो है, अब जो है क्षेत्रफल सौ की जगह कितना हो गया, चार सौ हो गया, तो कितना गुना हो गया, चार गुना। यानी कि अगर परिमाप की पूछे तो उतना ही गुना होता है, लेकिन क्षेत्रफल की पूछे तो जैसे कि दो गुना है तो दो का स्क्वायर यानी कि आपका कितना गुना हो जाएगा, क्षेत्रफल चार गुना हो जाएगा। ये चीज़ आप लोगों को पढ़ा रखी है बहुत अच्छे से, है ना। हम लोगों ने जब ये चैप्टर स्पेशल स्क्वायर वाला चैप्टर स्पेशल हम लोगों ने सीखा था, फिर स्क्वायर रेक्टेंगल मिक्स हम लोगों ने सीखा था, बहुत सारी चीज़ें अच्छे से की हुई है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आप सभी दोस्त देखिएगा और इसका आंसर निकालिएगा, क्या इसका आंसर यहाँ पर आ रहा है, ठीक है।
और चेक करना है आप लोगों को कि आपसे आंसर क्या बन रहा है। लिखा हुआ है कि P एक मैच को 16 दिन में बना सकता है, जबकि Q उसे 20 दिन में बना सकता है। Q ने कार्य आरंभ किया और उस कार्य को पाँच दिन तक किया तो शेष जो कार्य बचा हुआ है वो P कितने दिन में पूरा कर लेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों से उसने पूछी है। तो बड़ा ही आसान है दोस्तों, आप लोग कर लेंगे, कोई समस्या इसमें नहीं है, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। तो ये जो क्वेश्चन होते हैं ये इस तरीके से किए जाते हैं कि जैसे P किसी काम को सोलह दिन में कर रहा है तो P बराबर सोलह हम लिखते हैं, Q बराबर बीस दिन, यानी कि बीस दिन में करता है तो आप Q बराबर बीस लिख सकते हैं। फिर उसने कहा कि सोलह और बीस जो है वो आप लोगों का एलसीएम आपको लेना पड़ेगा। सोलह और बीस का एलसीएम जो भी होता है, जैसे कि सोलह और बीस का एलसीएम करें बीस चालीस, बीस से साठ, बीस अस्सी, अस्सी एलसीएम आपका हो जाएगा। अस्सी ऐसी संख्या है जिसमें सोलह का भी भाग जाता है, बीस का भी भाग जाता है। तो ये जो अस्सी है दोस्तों, ये कहलाएगा टोटल वर्क, या फिर इसको कह सकते हैं कि इतने यूनिट हम लोगों को बनाना है, या फिर यूँ समझ लीजिए कि अस्सी समोसे हम लोगों को बनाना है। जैसे कि लॉकडाउन में तरह तरह की चीज़ें बना बना के नहीं खा रहे हो, विदेशों में लोग डर रहे हैं और अपने इधर हैं घर पे बना बना खा रहे हैं, पर इस बार थोड़ा सा कोरोना खतरनाक है, है ना, तो घर में ही रहना चाहिए, ठीक है। अभी वो मैसेज नहीं चल रहा था कि आप घर में ही रहें, तीसरी लहर आने वाली है, है ना, आपने सुना होगा वो तीसरी लहर वाला जोक कि तीसरी लहर आने वाली, कि इनको कौन बताए कि हम तीस दिन से घर में ही हैं, अब क्या बाथरूम में घुस जाएं, हैं हैं, वो वाला जोक चल रहा था, ठीक है। तो आप देखेंगे कि ये जो एलसीएम है ये आपका टोटल वर्क है, यानी कि अस्सी समोसे बनाने हैं। तो सोलह से आप भाग लगाएं, सोलह पंजे अस्सी, है ना, और बीस से करें तो बीस चौक अस्सी। तो ये जो पाँच और चार आया इसमें भाग लगाने पर, ये है एक दिन की यूनिट, यानी कि P एक दिन में पाँच समोसे बनाता है, Q एक दिन में चार समोसे बनाता है। अब उसने कहा कि Q ने कार्य आरंभ किए, यानी कि Q ने बनाना शुरू किए और पाँच दिन तक काम किए, यानी कि Q जो है एक दिन में चार समोसे बनाता है, उसने पाँच दिन तक काम किया तो चार पंजे कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, यानी कि कुल बीस समोसे बन चुके हैं अस्सी में से। कितने बचे हैं दोस्तों, साठ बचे हैं। अब उसने कहा ये जो साठ है ये P कितने दिन में बना लेगा, तो P एक दिन में पाँच बनाता है तो साठ बनाने के लिए उसे कितने दिन लग जाएंगे, बारह दिन लग जाएंगे। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों वो आप लोगों का बन जाएगा बारह, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आप लोगों का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो बड़ी ही आसानी से सिंपल तरीके से आप लोग कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। चलिए लास्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। सभी दोस्त यहाँ पर आंसर करेंगे, इसका क्या आंसर यहाँ पर हो जाएगा। तो उसने कहा है कि ये जो संख्या दे रखी है इनके बीच में ये गुणे का निशान है। मैं अगर आपको बता दूं, आप लोगों को ये स्टार लग रहा है तो ये स्टार नहीं है, ये गुणे का निशान है। उसने कहा है कि इसमें इकाई अंक क्या हो जाएगा, तो देखो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। इकाई अंक निकालने के लिए केवल इकाई अंकों का गुणा किया जाता है, छः इंटू आठ इंटू नौ इंटू दो, ठीक है, पूरा गुणा करने की जरूरत नहीं है, केवल इकाई अंक। तो छः इंटू आठ कितना हो, छः आठ अड़तालीस का आठ, आठ इंटू नौ, आठ नौ बहत्तर का दो, दो दूनी चार, यानी कि इसका आंसर कितना हो जाएगा दोस्तों, चार हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं। बड़ा ही अच्छे से आप लोगों ने पंद्रह क्वेश्चन आज अटेंड किए, बहुत शाबाश। जिसके पंद्रह में से पंद्रह आए वो ज़रूर कमेंट करें, और वीडियो कैसा लगा, किस तरीके से आप लोगों को समझ में आया ज़रूर बताइएगा। कोई कमी रही हो तो ज़रूर बताइएगा, कोई कुछ अच्छा लगा हो तो भी ज़रूर बताइएगा, दोनों आप लोग बताइएगा। और आप लोगों के नंबर कितना आए हैं पंद्रह में से वो ज़रूर कमेंट करिएगा, जिन लोगों ने पूरा अटेंड किया है, ठीक है, वही लोग कमेंट करेंगे जिनने पूरा अटेंड किया, बाकी तो ठीक है <laughs> कोई दिक्कत नहीं है ना। और इसके अलावा भी आप लोगों को सारे चैप्टर पढ़ना है तो ये mp police वाला कोर्स आप ज्वाइन करें, है ना। यहाँ कंप्लीट वीडियो कोर्स आपको मिल जाता है जो कि फोर डबल नाइन में आपका अवेलेबल है अभी, ठीक है। तो आप Layer 3 के ऐप पे जाइएगा, ठीक है, तो अच्छे से आप लोग पढ़िए, बिल्कुल बेसिक से सब कुछ सिखा रखा है, जैसा अभी समझ में आ रहा है ऐसे चैप्टर पढ़ा रखे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, आराम से पढ़ो आप, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। Thank you so much पूरा वीडियो देखने के लिए। अपना स्कोर ज़रूर कमेंट करें और इसी तरीके से लाइक वगैरह करते रहें। Thank you so much, धन्यवाद आप लोगों को पूरा वीडियो देखने के लिए।